आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो हमारा क्वेश्चन कहता है कि हमें डिस्टिंग्विश करना है between harmonic and non harmonic oscillations के बीच में, ठीक है। तो Harmonic ocsillations कौन सी होती है? Harmonic ocsillations ये होती है those oscillations, those oscillations, oscillations which can be expressed, expressed as a single harmonic function, harmonic function, ठीक है। Harmonic फंक्शन कौन से होते हैं? साइन और कॉस, ठीक है। इन दोनों में से एक में उसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है। Non-Harmonic कौन सी होती है? Non-Harmonic, Non-Harmonic, ठीक है। These oscillations, these are the oscillations which cannot, cannot be expressed, expressed as a single harmonic, harmonic function, ठीक है। मतलब हम इसको मोर देन वन से एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है। इसका अगर एग्जांपल ले, जैसे हम अगर हम इसको एग्जांपल से ले तो Non-Harmonic ocsillations कौन सी होती है? Y is equal to A sine omega t plus B cos omega times two t, ठीक है। अगर हमारे पास ये दो इक्वेशंस है, ठीक है, तो हम क्या बोल सकते हैं? This is a non-harmonic oscillator, ठीक है। हमारे जो Harmonic ऑसिलेटर्स होते हैं उनका जो कर्व है फंक्शन से, उसको हम एक स्मूथ कर्व की तरह डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। एक स्मूथ कर्व होता है वो, ठीक है। बट अगर हम Non-Harmonic ocsillations की बात करें, उनका स्मूथ कर्व नहीं होता, उनका थोड़ा सा इरेगुलर कर्व होता है, ठीक है। भले ही उनके पास एक टाइम पीरियड होता है, बट एक उनका इरेगुलर कर्व होता है, ठीक है। So these are the differences. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।